नमस्कार दोस्तों एक बार फिर से सवागत है आपका अपने चैनल नेचर स्लैप पे आज हम गाजर की बिजाई की वीडियो बनाने वाले हैं और देखे सबसे पहले हमने जो हमारी जमीन जमीन के उपर उपर के जो घास को हटा लिया है और अब हम एक कसोला जिसको छोटी कसी भी बोल लगाता है उसकी साहता से जो मिटी उसको भुरुबरी बना लेंगे लेंगे गास के जो कुछ अवसेश बच गए उनको हमें कुछ नहीं करना है बस अलका सा मिट्टी जड़का की और बाहर फ्रैक देना है ताकि ये जर्मीनेशन में कोई दिक्कत नाख प्यादा करें इस तरीके से गाजर की जो लंबाई हो ज्यादा बने अब हमें एक रिज तयार करनी है और रिज के उपर ही हम अपनी गाजर उगाएंगे देखे इस तरीके से और जो भी आउसे मिने उनको हटा देना देखे अर्थ फॉर्म एक हेल्दी मिट्टी की पहचान अर्थ फॉर्म ये देखे एक और दूसरी तरफ से भी हमें ऐसे ही मिट्टी चदा लेनी है इसके उपर दोनों तरफ मिट्टी चड़ाने के बाद हमें उपर से इसको इस तरीके से लेवल करना है ताकि जो अमारी वीज बनी उसका उसका साइज मैक्सिमम हो सके वीड देखे आप पिछे एक बार कितनी अच्छी हो चुकी है करीबन करीबन डेड़ फुट के करीब इसकी वीड तयार है जो अब सेस आए उनको बीच में से अठा लेना है देखे जो रिज है दोस्तों अमारी जो मेड वो करीबन देखना एक बिलांच जो हमारा है करीबन करीबन आदा फुटिया से उपर है देखे अब हम देखे हमारे पास जो बीज है वो पिछली बार हमने कुछ हैल्दी जो गाजर थी बिलकुल वो रख ली थी और उनहीं के उपर जो बीज हमारा तियार हो गया था हमने गाज़र के बीज को निकाला नहीं क्योंकि जो गंजर्वेशन है बीज के जो मेंटेनेंस हैं आप में ही बहुत अच्छी रहती है तो करीब हमने दो से तीन गाज़र हमने रख ली थी जो बहुत हैलती थी तो उनका बीज तयार हो गया हमारे पास करें पिछले साल जो गाजर थी उसकी आप क्वाल्टी देख सकते हैं ये हमारे पास पिछले साल का एक फोटो है गाजर का तो इसी तरीके के गाजर के कुछ पोद्ध हम ने रखे थे और उनी का ये बीज है अब हमें कुछ भी नहीं करना है बस सिंपल सा काम है यह जो बीज का गुच्छा है इसको अपने हाथ पे रगड़ना है इस त्रीके से और बीज अपने आप गिरता जाएगा देखे दोस्तों यह देखे बीज कितना अच्छा गिर रहा है स्पेस देखे दोस्तों जितना गाजर के बीच में थुड़ा सा स्पेस मेंटेन रहेगा उतनी ही गाजर अच्छी बनेगी गहराई ज्यादा होगी और गाजर का जो मिठा से वह भी भूत अच्छा होगा तो इसी तरीके से हमें चलते जाना है बस हाथ के उपर इसको रब करना है और बीज अपने आप गिरता जाएगा इससे सबसे अच्छा बेनिफिट यह रहता है कि बीज जो है वो कम मात्रा में गिरता है और बहुत अच्छा गिरता है तो बीज डालने के बाद दोस्तों देखना हमें बस हलका सा हाथ इसके उपर इस तरीके से चलाना है ताकि जो बीज है वो थोड़ा सा मिटी के अंदर दब जाए देखे इस तरीके से और फिर उपर से एक हाथ इस तरीके से मार देना है लेवलिंग कर देनी है आप भी अपने घर पे गाजर के बीज को हमारी तरीके से रख सकते हैं या फिर आप बाहर उसको निकाल के भी रख सकते हैं बस आपको कुछ नहीं करना है घर पे आपके जो तीन-च्यार गाजर रख लेनी है जो बहुत हैल्दी है और उनी का बीज तियार हो जाएगा स्पेसिंग देखिए आप क्या शांदार स्पेस से बीज गिरा हुआ है कुछ इसी तरीके की गाजर हमने करीबन दस दिन पहले उगाई थी और उनका भी हम आपके साथ अभी रजल सेयर करने वाले है तो गाजर के लिए मिटी है वो हमारे पास हमने उसमें काउडंग जो कंपोस्ट है वो डाला कुछ वर्मी कंपोस्ट डाला और ये बिलकुल बालू मिटी है रेतिली मिटी तो गाजर के लिए सबसे उप्युक्त मिटी यही है और आपको कुछ ज़्यादा नहीं करना है गाजर के लिए गाजर बहुत सिंपल तरीके से उगजाती है बस आप बालूई मिट्टी रखिए उसके अंदर जितना कार्बन कॉंटेंट आप मिला सके उतना मिला दीजिए गाजर के लिए मिट्टी तियार है बारिश का मोसम है और परचूर मातरा में देखना हमारे पास जो है वो मिट्टी के अंदर नमी है और देखे आर्थवोर्म बिल्कुल छोटे छोटे तियार है यह देखना दोस्ते तो यह हेल्दी मिट्टी की पहचान है यह गाजर करीबं दस दिन पहले उगाई थी और आप गाजर का जर्मिनेशन देखिए एक बार क्या शानदार स्पेसिंग के साथ उगी हुई यह देखिए महज दस दिन की गाजर हुई और कितनी अच्छी उगी हुई इसी तरीके से हमने गाजर हुगाई थी है तो जुड़े रही हमारे साथ दोस्तों इसी तरीके की वीडियोस देखने के लिए थैंक यू दोस्तों